दोस्तों, दो तीन दिन से जिस पोर्टल का हम इंतजार कर रहे थे तो आखिरकार वो यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है। तो इसके बारे में मैंने आपको एक पहले भी वीडियो बना करके बताया था, लेकिन आज के वीडियो में हम उसके बारे में और जानकारी लेते हैं, उसका पोर्टल देखते हैं कि कैसा पोर्टल है, तो क्या-क्या हमें वहां पर फीचर देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले आपको यूटिलिटी टाइप सर्विस में आना होगा और यहां आकर के आपको जन आधार लिखना होगा। जैसे ही आप जन आधार लिखोगे तो आपको यहाँ पर पांचवें नंबर पर जन आधार एनरोलमेंट टू मिल जाएगा, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो यह आपको जन आधार पोर्टल के ऊपर ले जाएगा। आपको ओके बटन पर क्लिक करना है। इसके बाद में आपके सामने इस प्रकार से एक नया डैशबोर्ड है वो आ जाएगा। थोड़ा टाइम इसमें लगा रहा है क्योंकि थोड़ा सा ये पोर्टल स्लो है। अब आपके सामने इसी प्रकार से ये डैशबोर्ड है जो ओपन यहाँ पर होगा। जैसे आपके पास में इस प्रकार से आए तो आपको यहाँ एनरोलमेंट पर जाना होगा और यहाँ पर आपको एनरोलमेंट पर जैसे आप क्लिक करोगे तो न्यू एनरोलमेंट आपके सामने आ जाएगा और यहाँ पर पेंडिंग एनरोलमेंट है। तो दोस्तों यहाँ पर अभी दो ही ऑप्शन आ रहे हैं और अन्य जो भी ऑप्शन है वो आपको पहले की तरह से यूज करने हैं। जो पहले जन आधार कार्ड पोर्टल था उसी के ऊपर आपको मिलेंगे, क्योंकि अभी नया लॉन्च हुआ है तो इसके ऊपर अभी ये सारे ऑप्शन आने वाले हैं। तो धीरे धीरे करके ये सारे ऑप्शन यहाँ पर आ जाएंगे। तो हम न्यू एनरोलमेंट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम न्यू एनरोलमेंट पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने एक डैशबोर्ड नया आएगा। अब आपके सामने यहाँ पर इस प्रकार से डैशबोर्ड आ जाता है। तो अब यहाँ पर सबसे पहले आपको मुखिया जो है उसके बारे में कंप्लीट डिटेल आपको जो सामान्य निर्देश हैं वो पढ़ लेने हैं, यानी कि यहाँ पर मुखिया कौन-कौन बन सकता है। तो यहाँ पर सबसे पहले बता दिए कि अठारह साल से या उससे अधिक की जो महिला है वो यहाँ पर मुखिया बन सकती है। इसमें सारी डिटेल्स आपको मिल जाएगी कि कौन कौन से दस्तावेज यहाँ पर चाहिए, अन्य जो भी दस्तावेज हैं उसके बारे में भी आपको यहाँ पर कंप्लीट डिटेल मिल जाएगी। फोटो कितनी के बी की होनी चाहिए, तो आपको मैंने यहाँ पर पीडीएफ के बारे में भी बता दिया था और पीडीएफ में ये डिटेल आ चुकी है। तो आपको यहाँ पर जो नियम और शर्तें हैं उनको यहाँ पर एक्सेप्ट कर लेना है और इसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपको प्रस्तुत करना पर क्लिक करना होगा और अब आपके सामने इस प्रकार से डैशबोर्ड नया आ जाएगा। दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आपको आधार नंबर लगाना होगा। इसके बाद में आपको यहाँ पर सर्च बटन पर क्लिक करना होगा। तो जैसे ही आधार यहाँ पर वेरिफिकेशन हो जाता है ओटीपी के आधार पर, तो या आपको फिंगर से यहाँ पर आधार का जो वेरिफिकेशन कर देना है। उसके बाद में पहला नाम और उपनाम जो भी है वो इंग्लिश में आ जाएगा। इसके बाद में हिंदी में यहाँ पर आपको नाम है जो भरने पड़ेंगे। ये डिटेल आपको यहाँ पर जो भी आधार कार्ड से उठा लेता है तो उसके बाद में जो बच जाती है तो वो आपको यहाँ पर भरनी होगी। आपको यहाँ पर क्या मुखिया अनाथ है या नहीं, तो आपको नहीं पर क्लिक करना होगा। इसके बाद में यदि अनाथ है तो हाँ करेंगे। मुखिया का संबंध क्या है तो यहाँ पर पहले से ही सेलेक्ट होगा। इसके बाद में पिता का नाम अंग्रेजी में, पिता का नाम हिंदी में, माता का नाम अंग्रेजी में, माता का नाम हिंदी में। ये डिटेल्स आपको यहाँ पर कंप्लीटली भर देनी है। यदि आप विशेष योग्य जन हैं तो वो आपको यहाँ पर नहीं यहाँ में भरना होगा। दोस्तों यहाँ पर एक बात और ध्यान रखें कि इसके साथ में जाति का जो श्रेणी है वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेनी है, यानी मुखिया की जो श्रेणी है वो यहाँ से सिलेक्ट करनी है, जाति क्या है वो सिलेक्ट करनी है। जाति प्रमाण पत्र यदि आपके पास में है तो वो भी आप यहाँ पर लगा सकते हैं ताकि आपको आगे प्रॉब्लम नहीं आए।
इसके बाद में दोस्तों ये भरने के बाद में आपको जो संपर्क सूत्र है यानी कि जो कम्युनिकेशन मोड है तो वो भी आपको यहाँ पर भर देने हैं। जैसे मोबाइल नंबर है तो मोबाइल नंबर को सत्यापित करना ज़रूरी होगा। यहाँ पर जैसे ही आप सत्यापित करें पर क्लिक करेंगे तो आपके पास में ओटीपी आएगा और ओटीपी लगा करके आप इसे वेरीफाई कर देंगे। दोस्तों इसके बाद में जो शैक्षणिक योग्यता है वो आपको यहाँ पर भर देनी है। शिक्षा का स्तर क्या है तो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद जो व्यवसाय है वो आप यहाँ से भर देंगे। जिस भी व्यवसाय में आप हो तो वो यहाँ पर आपको भरना है। वार्षिक आय आपको यहाँ पर फिल कर देनी है। इसके बाद में आपको बैंक की डिटेल्स है वो यहाँ पर भरनी होगी। सबसे पहले बैंक का नाम और ज़िले का नाम। दोस्तों ये बहुत ही बढ़िया ऑप्शन यहाँ पर दे दिया है कि आप जैसे ही बैंक का नाम यहाँ पर, जैसे मान लो कि बैंक ऑफ बड़ौदा है या कोई भी बैंक यहाँ पर आप सेलेक्ट करते हो तो यहाँ पर जैसे ही आप ज़िले का नाम सेलेक्ट करोगे तो केवल उसी ज़िले के ही जो यहाँ पर बैंक दिखाएंगे। लेकिन पहले वाले पोर्टल में क्या था कि हम जैसे बैंक ऑफ बड़ौदा सेलेक्ट करते हैं तो बहुत सारे यहाँ पर ऑप्शन आ जाते हैं, तो हमें बहुत टाइम लग जाता था इसमें आईएफएससी कोड को सिलेक्ट करने में। लेकिन अब यहाँ पर बहुत ही फास्ट तरीके से यहाँ पर जो बैंक कोड है वो यहाँ पर आ रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पर बैंक खाता नंबर लगा देंगे। इसके बाद में पहचान के जो भी दस्तावेज, जैसे आपके पास में पैन कार्ड है, ड्राइविंग लाइसेंस है, पासपोर्ट है, वोटर आईडी कार्ड है, श्रमिक कार्ड है। तो श्रमिक कार्ड यदि आपके पास में है तो आपको यहाँ पर सर्च बटन पर क्लिक करके इसको भी वेरीफाई करना होगा। श्रमिक कार्ड कब समाप्त हो रहा है, ये वो मजदूर कार्ड है जो हम यहाँ पर नब्बे दिन नरेगा में लगा करके बनाते हैं, तो वो आपको यहाँ पर भर देना है। इसके बाद राशन कार्ड संख्या है तो वो आपको सर्च बटन पर क्लिक करना होगा और राशन कार्ड में जो मेंबर है उसके आगे एक क्लिक करना होगा और यहाँ पर आपको उसको कंप्लीटली भर देना है। राशन कार्ड का प्रकार आपको यहाँ से सिलेक्ट करना है। यदि आप जैसे राशन कार्ड लगाओगे तो यहाँ पर अपने आप ही आ जाएगा। तो दोस्तों इसके बाद में मनरेगा कार्ड है तो वो आप नंबर यहाँ पर लगा दोगे। सामाजिक सुरक्षा यानी पीपीओ नंबर है तो वो आप लगा दोगे। भूधारक श्रेणी यदि आपके पास में अन्य या भूमिहीन है तो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लोगे। दोस्तों इसमें केवल अदर है, अन्य किसान यानी कि जो आ, किसान वो आते हैं इसमें जो लघु एंड सीमांत हो तो आप यहाँ पर उसको सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद में क्या एचआईवी रोगी हैं तो आप नहीं यहाँ में सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद में क्या आप ग्रामीण क्षेत्र से हैं, परिवार का विवरण आपको यहाँ पर देना होगा, एड्रेस देना होगा। क्या आप ग्रामीण क्षेत्र से हैं तो आप यदि ग्रामीण क्षेत्र से हैं तो हाँ पर क्लिक करेंगे। इसके बाद में आपको पिन कोड नंबर सबसे पहले लगाना होगा। इसके बाद में जिला सेलेक्ट करना होगा और इसके बाद में पंचायत समिति, ग्राम पंचायत, गांव का नाम, इसके बाद में मकान संख्या, गली नंबर, ये आपको लगाने की जरूरत नहीं है। आप केवल यहाँ पर जो स्टार लगे हुए हैं वो लगाने यहाँ पर कंपलसरी हैं, यानी जो स्टार लगे हुए हैं तो वो आपको यहाँ पर कंपलसरी भरने ही होंगे। इसके बाद मकान की श्रेणी आपकी कैसी है तो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। मकान की स्थिति क्या है, वर्तमान में कितने टाइम से आप यहाँ पर रह रहे हैं, और ये अंग्रेजी और हिंदी में जो एड्रेस है वो अपने आप ही यहाँ पर फिल हो जाएगा। यानी जैसे जैसे हम यहाँ पर स्टार मार्क भरते जाएंगे तो वो एड्रेस अपने आप ही यहाँ पर फिल होता जाएगा। इसके बाद में यदि आपके पास में लैंडलाइन नंबर है तो वो आप यहाँ पर फिल कर सकते हो। इसके बाद में परिवार के पहचान के जो दस्तावेज हैं वो आप यहाँ पर लगा सकते हो। बिजली कनेक्शन यदि आपके है तो आप लगा सकते हो, हाँ। और इसके बाद में जल उपभोग कनेक्शन यानी कि लाइट पानी का यदि आपके पास कनेक्शन है तो आप यहाँ पर कर दोगे, गैस कनेक्शन है तो आप यहाँ पर कर दोगे और विद्युत खाता संख्या आपके यहाँ पर आपको भरने के लिए आ जाएगी। जैसे ही हम यहाँ पर यस करेंगे तो आप देख सकते हो विद्युत खाता संख्या यहाँ पर आ गई है। इसके बाद में चलो उपभोक्ता है तो ये आप यस कर दोगे। गैस कनेक्शन है तो कौन सी कंपनी का है वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर लोगे। इसके बाद में सेव एंड कंटिन्यू बटन पर आपको क्लिक कर देना होगा। ये भरने के बाद में आपको यहाँ पर जो मेंबर की डिटेल है वो आपको यहाँ पर फिल करनी होगी। मेंबर की डिटेल फिल करने के बाद में दोस्तों मैं यहाँ पर फिर से आपको पीडीएफ के बारे में बता रहा हूँ। उसके बाद में आपको लैंड रिकॉर्ड है वो आपको यहाँ पर भरना होगा। लैंड रिकॉर्ड भरने के बाद में आप जैसे ही खाता संख्या भरोगे तो आपके सामने इस प्रकार से डिटेल आ जाएगी, ये आपको यहाँ पर भरनी होगी। वैसे मैंने कंप्लीट वीडियो आपको पहले बना करके बता दिया है, लेकिन थोड़ा सा मैं इसके अंदर भी आपको बता देता हूं। इसके बाद में दोस्तों जैसे लैंड रिकॉर्ड भरोगे आप तो यहाँ पर सेव एंड कंटिन्यू बटन पर क्लिक कर दोगे। इसके बाद में आपको दस्तावेज है वो अपलोड करनी होगी, जैसे आधार कार्ड है, एड्रेस प्रूफ है, बैंक पासबुक है, बर्थ सर्टिफिकेट है, इनकम सर्टिफिकेट, मैरिज सर्टिफिकेट, ये डिटेल आपको यहाँ पर भर देनी है। दोस्तों ये भरने के बाद में आपको यहाँ पर सबमिट एंड कंटिन्यू बटन पर क्लिक करना होगा और यदि आप यहाँ पर दस्तावेज देखना चाहते हो तो दस्तावेज भी देख सकते हो। तो सारी डिटेल भरने के बाद में और मेंबर भरने के बाद में आपको यहाँ पर वेरिफिकेशन कर देना होगा। तो यहाँ पर यदि आप ओटीपी से वेरिफिकेशन करना चाहते हो तो आप यस कर, कर दोगे और इसके बाद में आपके पास में बायोमेट्रिक से ऑप्शन और ओटीपी से दोनों से ऑप्शन आ जाएंगे तो आप यहाँ पर कंफर्म बटन पर क्लिक कर दोगे। कंफर्म बटन पर जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर सत्यापित हो जाएगा और आपकी रिसिप्ट है यहाँ पर प्रिंट हो जाएगी। दोस्तों अभी ऐड मेंबर का जो यहाँ पर ऑप्शन है वो बंद कर दिया गया एक बार के लिए। तो जैसे जैसे आप यहाँ पर भरोगे तो उसके बाद में आपके पास में इस प्रकार से जो डैशबोर्ड है वो आ जाएगा और यहाँ पर आप एच ऑफ ओ चेंज कर सकते हो, प्रोफाइल को एडिट कर सकते हो, जो भी आपने मेंबर जोड़ा है तो उनमें आप डिलीट कर सकते हो। अभी नए मेंबर है केवल न्यू इनरोलमेंट में ही जुड़ रहे हैं और पुराने जो जन आधार कार्ड बने हुए हैं तो उसमें अभी जो मेंबर एड की जो सर्विस है वो यहाँ पर बंद कर दी गई है। तो हो सकता है थोड़े समय के बाद में इसी पोर्टल के ऊपर आ जाए तो आप यहाँ पर कंप्लीट पीडीएफ यहाँ पर पढ़ सकते हो। यदि आपको कंप्लीटली ये पीडीएफ मिल गई तो बहुत अच्छा है और नहीं मिली है तो मैं यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहां से आप इस पीडीएफ को भी अच्छी तरह से पढ़ सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर सकते हैं और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को दबा लें ताकि आपको आने वाले हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन मैं टाइम टू टाइम आपको भेजता रहूं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।